इंडिया में जाता स्कूटर्स चाइना से लाए जाते हैं पर एथर एक अकेला ऐसा मैनुफाक्टरर है जो अपनी स्कूटर की डिजाइन, प्रोटोटाइपिंग और टेस्टिंग हमारे देश के हिसाब से करता है इनके स्कूटर्स में कभी आग नहीं लगती क्योंकि बैटरी को टेस्ट करने के लिए 40 feet की उचाए से फेका जाता है फिर भी इसकी aluminum casing उसे कुछ नहीं होने देती IP67 rating से मिलती है आपको 400 Ather की water reading capacity जो किसी SUV के बराबर है अब तक Ather के scooters काफी younger generation के और focus थे और performance oriented थे लेकिन जब इंडिया में 75% लोग two wheel से travel करते हैं इसका मतलब families को भी यह बहुत पसंद है इस problem को दूर करने के लिए Ather लेके आया है Rista family scooter जहाँ Ather के दूसरे scooters काफी sporty और enthusiastic design के साथ आते थे वहाँ पर Rista में आपको मिलती है काफी family वाली feeling when it comes to design Ather के सबसे ने scooter में आपको मिलती है सबसे बड़ी seat के है इंडिया में सबसे बड़ी है comparison के लिए side में सबसे ज़्यादा बिखने वाले ice scooter की seat और मेरे इस side में है सबसे ज़्यादा बिखने वाले EV scooter की seat एक बड़े से grab rail के साथ आपको back race में मिलता है ताकि आपको ज़्यादा secure feel इंडिया की सबसे बड़ी seat का मतलब है सबसे ज़्यादा storage space तो आपके scooter के storage compartment कई बार गंदा कपड़ा एधर उदर पढ़ा रहता था एधर ने बड़ी समझदारी से जो ही pocket नाम की जगा दिया जहां आप उस कपड़े को store कर सकते हो साथ में दूसरे आइटम भी और आपकी space खाली रहती है एधर मिलती है extendable frank space जो की almost 22 liters की है फ्रंक वा 22 liters का और seat के नीचे मिलते है आपको 34 liter की space यानि की total 56 liters of storage space सिर्फ यही नहीं आपको मिलता है एक organizer यहां अपनी सामवान डाला घर पहुंचे इसे उठाया seat बन की और चल दिये एथर बड़ा smartly प्रे करता है अपनी scooters के साथ यहां पर आपको मिलता है पावर हब जिसमें आप multi-purpose charger connect कर सकते हो और किसी भी जैसे phones और अपनी different gadgets को charge कर सकते हो प्लस यहीं पर आप Halo helmet का wireless charger भी लगा सकते हैं मेरी हाइट है six foot three inch फिर भी मेरे यहां पर गुटने नहीं टकवायर है और riding position तच में काफी comfortable है और मैं पीछे slide हो सकता हूं और जाधर comfortable होने के लिए आजकल की गाडियों की तरह एथर की lights भी connected है एक बड़ा sleek सा design मिलता है front में सामने की तरह पीछे भी दिखता है आपको one piece वाला light bar दूसे scooter में जब आप पीछे बैठते तो और भाई साब के bag हो तो यहां पर जगा नहीं बचते थी लेकिन मैं इसमें और भी पीछे हो सकता हूं और अब भी जगा बची है यहां पर आपको बहुत सारे color option मेरे बगल मे तो हमारा phone ping-ping करता रहता है रुक कर देखते तो पता चलता कि इसी फाल्तू बंदे ने message किया था इसकी screen पर आपको WhatsApp में जाता है ताकि आपको पता चले को important message आया है कि नहीं और WhatsApp के integration के साथ-साथ ही आप call को decline भी कर सकते है with a message WhatsApp or call के features के साथ-साथ आपको ping function भी मिल जाता ह है जिससे आप app के through पड़ी इसी parking में अपना scooter डून सकते हैं आप यहाँ पर screen देख सकते हैं काफी clear है और मेरे पास यहाँ पर joystick है जिससे में सारे function manage कर सकता हूं यहाँ पर buttons की quality में को काफी अच्छी लग रही है और horn कुछ ऐसा sound करता है यहाँ पर screen में आप multi-tasking कर सकते ह है WhatsApp messaging call pick करना है speed दिख जाती है आपको navigation दिख जाता है front और rear look तो काफी different है पर side profile की बात करो तो यह इनके दूसरे scooter से काफी match करता है family scooter के साथ मैंने center stand to expect किया था but थोड़ी सी engineering difficulties है battery वाले vehicle के साथ Ather के दूसरे scooter में इसकी belt exposed थी पर पहली बार आपको इसमें cover भी दिया जा बस throttle को opposite direction में घुमाई है और scooter रुख जाएगा auto hold और reverse function के साथ साथ आपको मिलता है anti skid function जो कि आपको फिसलने से कई बार बचा देगा इतर आपको दो models में मिलता है one is S second is Z S की claim range है up to 130 km लेकिन यह 105 जा सकता है और Z की claim range है 160 km पर यह 125 km तक चला जाएगा इतने रिस्ता के launch के साथ साथ हमें दिखता है उनका halo helmet smart phones है smart watches हैं तो smart helmets के उने तो यहाँ पर आपको मिल जाते हर्मन कार्डन के speakers तो आप चलते चलते गाने सुन सकते हैं कई लोग बोलेंगे कि इसमें traffic की आवाज नहीं आएंगे तो यह उनको filter करता है लेकिन इतना भी न सबसे interesting चीज इसे आप अपनी रिस्ता की storage space में रखें और यह wirelessly charge हो जाएगा हम सब जानते टू-wheels पर अपने पिलियन के साथ बात करना कितना मुश्किल होता है पर एथर ने launch किया halo bit जिससे कि आपने पिलियन के साथ ऐसे बात कर सकते हैं जैसे कि आप call कर रहे हो एथर र आपको एथर का यह ने आई वी स्कूटर कैसा लगा हमें कॉमें से बताएं लाइक और शेर दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब तो जागरन हाइटेक